नमस्कार, शायद आप सभी ने वास्तु शास्त्र के बारे में सुना होगा, अगर नहीं भी सुना होगा, तो आज हम आपको वास्तु शास्त्र के बारे में विस्तार से बताएंगे. आखिर क्या है वास्तु शास्त्र? इसका संबंध दिशाओं और उर्जाओं से है, इसके अंतरगत दिशाओं को आधार बनाकर आसपास मौझूद नकारात्मक उर्जाओं को कुछ इस तरह सकारात्मक किया जाता है, ताकि वह मानव जीवन पर अपना प्रतिकूर प्रभाव ना डाल सके विश्व के प्रथम वि जाओं विश्व को समपूर्ण सुख, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति कराता है, वास्थु शिल्पशास्त्र का ज्यान मृत्यू पर भी विजय प्राप्ट कराकर लोक में परमानन उत्पर्न करता है। शाके उद्देश से इस विज्ञान का विकास किया वास्तु का उद्भव स्थापत्य वेद से हुआ है, जो अथर्व वेद का अंध है, इस रिष्टी के साथ साथ मानव शरीर भी पृत्वी, जल, अगनी, वायू और आकाश से बना है, और वास्तु शास्त्र के अनुसार य सुभशुप दशा का अनुमान वास्तु विद आसपास की चीजों को देख कर ही लगाते हैं, भूखन की किस दिशा की ओर क्या है, और उसका भूखन पर कैसा प्रभाव पड़ेगा, इसकी जानकारी वास्तु शास्त्र के सिध्धान्तों के अध्ययन विशलेशन से ही मिल सकती है, इसके सिध्धान्तों के अनुरूप निर्मित भवन में रहने वालों के जीवन के सुखमय होने की संभावना प्रबल हो जाती है, हर मनुष्य की इच्छा होती है, कि उसका घर जानतों के अनुरूप हो और यदी उसमें कोई वास्तु दोश हो तो उसका वास्तु सम्मत सुधार किया जाए यदी मकान की दिशाओं में या भूमी में दोश हो तो उस पर कितनी भी लागत लगा कर मकान खडा। किया जाए उसमें रहने वालों की जीवन सुख्मय नहीं होता मुगल कालीन भवनों मिस्र के पिरामिड आदी के निर्मानकार्य में वास्तु शास्त्र का सहारा लिया गया है। के नियम भी शाश्वत है। सिद्दान्त आधारित, विश्व व्यापी एवं सर्वग रहा है। किसी भी विज्ञान के लिए अनिवार्य सभी गुण तर्क संगत्ता, साध्यता, स्थाइत्व, सिद्दान्त परक्ता एवं लाभदायक्ता वास्तु के स्थाई गुड है। आथा वास्तु को हम बहिचक वास्तु विज्ञान कह सकते हैं। वास्तु शास्त्र एवं जोतिश शास्त्र दोनों एक दूसरे के पूरक है, क्योंकि दोनों एक दूसरे के अभिन्ना अंग है। जैसे शरीर का अपने विविद अंगों के साथ अटूट संबंध होता है, ठीक उसी प्रकार जोतिश शास्त्र का अपनी सभी शाखाएं प्रशन शास्त्र, अंक शास्त्र, वास्तु शास्त्र आधी के साथ अटूट संबंध है, जोतिश एवं वास्तु शास्त्र के बीच निकट्टा का कारण यहा है कि दोनों का उद्भव वैदिक संहितायों से हुआ है, दोनों शास्त्रों का लक्ष मानव मात्र को प्रगती एवं उन्नती की राह पर अग्रसर कराना है, एवं सुरक्षा देना है, वास्तु सिध्धान. कि अनुरूप निर्मित भवन एवं उसमें वास्तु सम्मत दिशाओं में सही स्थानों पर रखी गई वस्तुओं के फल्स्वरूप उसमें रहने वाले लोगों का जीवन शान्ति पूर्ण और सुखमय होता है, इसलिए उचित यहा है कि भवन का निर्मान किसी वास्तुवि फल्सवरूप उसमें रहने वालों का जीवन सुखमय होता है, वहीं परिवार के सदस्यों को उनके हर कारिय में सफलता मिलती है, इस जानकारी को शेर्स जरूर करें और ऐसी ही जानकारियों को जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए